जी तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। Cookery and beauty tips में मैं आपको welcome करती हूँ। इस वक्त आप मौजूद हैं साइमा के साथ। आज हम बनाने जा रहे हैं chicken tikka. Chicken tikka भी वो वाला जो आप शादियों में खाते हैं, तो निहायत ही मज़ेदार और लजीज होगा। तो आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं हम।
ये मैंने टिक्के ले लिए इस तरह, इस पर इस तरह कट लगवा लिए, चार चार कट लग गए ताकि मसाला जो है अच्छी तरह अब्जॉर्ब हो जाए।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
दही इसमें इस्तेमाल होगा एक कटोरी, अदरक लहसुन का पेस्ट 2 चम्मच, मसाले इसमें जाएंगे आधा चम्मच हल्दी जाएगी, 1 चम्मच जो है कुटी हुई लाल मिर्च इस्तेमाल होगी, गरम मसाला इस्तेमाल होगा इसमें 1 चम्मच। अच्छा, ये है सूखा धनिया और ज़ीरा। ये हमने सूखे धनिया के 2 चम्मच ले लिए थे और ज़ीरे का एक बड़ा चम्मच ले लिया था। इसको तवे पे भून लेना है। भून लेने के बाद इसको आपने पीस लेना है। नमक यहाँ मैंने 1 चम्मच लिया है। आप चाहें तो हस्बे ज़रूरत जैसा आप खाते हैं, तेज़ खाते हैं तो तेज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हमारा है चाट मसाला। चाट मसाला जाएगा आधा चम्मच और नींबू का इस्तेमाल होगा 1 अदद नींबू। तो आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसमें डालेंगे हम ऑयल। ऑयल इतना डालना है कि हम टिक्के के जो पीसेस हैं उसको हम थोड़ा फ्राई कर सकें। फ्राई से मुराद सिर्फ उसको हल्का सा कलर देना है हमने। जी, तेल हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें टिक्के के पीस फ्राई करेंगे। इसको ब्राउन कर लेंगे। जी तो वीवर्स, ये देखें कितना खूबसूरत कलर आ गया। हमने इसको सिर्फ कलर देना था ताकि ये थोड़ी हमारी टेंडर हो जाए। अब हम इसको निकाल लेंगे और बाकी के जो 2 हमारे पीसेस हैं उनको भी सेम इसी तरह हमने फ्राई कर लेना है। जी तो फ्रेंड्स, ये देखें हमारे बाकी के जो दोनों टिक्के थे उनको भी हमने इसी तरह कर लेना है। आपने रेसिपी को पूरी तरह फॉलो करना है और स्टेप बाय स्टेप देखना है ताकि आपका बहुत अच्छा सा टिक्का बन सके।
जी अब हम स्टार्ट करें अपना सेकंड प्रोसेस, जिसमें दही के अंदर तमाम मसाले मैं शामिल करूँगी। सबसे पहले ये जो अदरक लहसुन है ये मैं इसमें डाल दूँगी।
उसके बाद ये तमाम मसाले, जिसमें लाल कुटी हुई मिर्च थी, हल्दी पाउडर था, चाट मसाला था हमारा, नमक है, गरम मसाला पाउडर और सूखा धनिया और ज़ीरे को हमने भून लिया था, भून कर और इसको पीस लिया था। ये तमाम मसाले सारे जाएंगे दही के अंदर। तमाम मसाले मैंने मिक्स कर लिए, अब ये सारे दही के अंदर शामिल करूँगी। ये तमाम मसाले हमारे इसमें शामिल हो गए, इसको मिक्स करना है। अच्छा, फूड कलर भी हम इसमें थोड़ा ऐड करेंगे। फूड कलर मैं बताना भूल गई थी, वो हम इसमें थोड़ा ऐड करेंगे। दही हमने इसलिए ज़्यादा नहीं लिया है कि तमाम जो अभी मैं बैटर लगाऊंगी वो सिर्फ टिक्कों के ऊपर ही आए, एक्स्ट्रा वेस्टेज ना हो। टिक्के बनाने के अलग अलग अंदाज़ हैं, हर एक के अपने अपने तरीके हैं, लेकिन स्पेशली शादियों में जो है इस्तेमाल होता है, जो बनता है टिक्का, वो इसी तरह होता है। तो मैं आपको वही रेसिपी बता रही हूँ। ये अच्छी तरह हमारा मसाला मिक्स हो गया। ये हमारा जाएगा नींबू, बीज हमने निकाल दिए, एक हमारा नींबू चला गया। अब इसमें जाएगा फूड कलर। ये फूड कलर थोड़ा सा मैंने ले लिया कलर के लिए, ताकि चिकन के ऊपर हमारा थोड़ा अच्छा सा कलर आ जाए। ये कलर आ गया, बहुत ही खूबसूरत हमारा बैटर, अच्छी सी स्मूदी तैयार हो गई है। अब टिक्के के ऊपर हम ये लगाएंगे जो हमने फ्राई किया था। जी तो फ्रेंड्स, ये जो हमने मसाला तैयार किया है ये अब हम अपने टिक्कों पे लगा देंगे। मसाला हमने उतना ही तैयार किया है जितना ही ज़रूरत हो, ताकि ज़्यादा वेस्टेज ना हो।
इसी तरह दूसरी तरफ भी ऐसे ही हम मसाला लगाएंगे और इसको आधे घंटे के लिए या 15 मिनट के लिए फ्रिज में रख दें ताकि ये थोड़ा मसाला रच जाए। जी, ये चारों तरफ से चारों जो हमारे तिक्के हैं ये हो चुके हैं। दोनों तरफ से इसको मैंने अच्छी तरह मसाला लगा दिया। अब जो नेक्स्ट प्रोसेस है वो देखें क्या करना है हमने। हमने ले ली एक अदद कढ़ाई और उसके अंदर हम इस तरह स्टैंड रख देंगे और पानी इतना हम डालेंगे कि हमारी चिकन से नीचे ही रहे, क्योंकि हमने चिकन जो है वो स्टीम में बनानी है ताकि जब उबाला है तो मसाले को टच ना करे। अच्छा, मैं इसमें 2 तिक्के इस्तेमाल करूँगी और बाकी 2 को जो है वो मैं फ्रीज़ कर दूँगी। फ्रीज़ आप इनको 1 से 1.5 महीने के लिए रख सकते हैं, या मैं ऊपर से कवर कर दूँगी। ये अपनी स्टीम में हो और बाकी जो है क्योंकि लिड मौजूद है इसकी, स्टीम बनेगी जब। इसका मैक्सिमम टाइम जो है 35 to 40 minutes है, उसमें ये बिल्कुल रेडी हो जाएगा। फ्लेम को 5 मिनट हम तेज़ करके उसके बाद बिल्कुल हल्की कर देंगे। जब आप ये बनाएंगे तो ऐसा लगेगा कि पूरे मोहल्ले में हर तरफ खुशबू फैल गई है और लोग भी पूछेंगे कि खुशबू कहाँ से आ रही है।
जी तो दोस्त, ये देखिए हमारे तिक्के रेडी हो चुके हैं, कितना सॉफ्ट है, ये देखें कि बिल्कुल नरम हो गया है। बहुत ही अच्छा बना है ये हमारा, बहुत अच्छा स्टीम हुआ है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आ रही है तो मेरा चैनल cookery and beauty tips को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। अगली वीडियो में हम फिर मिलेंगे।